जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online study uk में। Online study uk में हम आज बात करने वाले हैं उत्तराखंड के प्रमुख मंदिरों के बारे में, Famous temple of uttarakhand, ठीक है, जो Ukpsc and Uksssc exam के ओरिएंटेड टॉपिकों में से एक है, ठीक है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है ये उत्तराखंड के प्रमुख मंदिर, Famous temple of uttarakhand और फेमस जो उत्तराखंड के प्रमुख मंदिर, ठीक है। इसमें आपको इस वीडियो में आपको क्या-क्या मिलेगा, प्रमुख देवी मंदिर, ठीक है, प्रमुख देवी मंदिरों के बारे में इसमें बताया जाएगा आपको, ठीक है, प्रमुख देवी मंदिरों के बारे में बताया जाएगा और प्रमुख नाग मंदिरों के बारे में बताया जाएगा और शिव मंदिर के बारे में बताया जाएगा, ठीक है, शिव मंदिर कौन-कौन से और कहां-कहां स्थित है, प्रमुख सूर्य मंदिरों के बारे में बताया जाएगा, ठीक है, प्रमुख जो मंदिरों की शैलियां होती हैं, ठीक है, मंदिरों की कौन-कौन सी शैलियां होती हैं उनके बारे में बताया जाएगा, ठीक है, उनके बारे में आपको ये बताया जाएगा इसके बारे में, और मुख्य मंदिरों के निर्माणकर्ताओं के बारे में बताया जाएगा, ठीक है, किसके बारे में, निर्माणकर्ताओं के बारे में बताया जाएगा इसमें, ठीक है। तो ये प्रमुख देवी मंदिरों के बारे में, प्रमुख नाग मंदिरों के बारे में, शिव मंदिर के बारे में, सूर्य मंदिर के बारे में और मंदिर की शैलियां जो पूछी जाती हैं एग्जाम में उनके बारे में बताया जाएगा और मंदिरों के निर्माणकर्ताओं के बारे में बताया जाएगा, ठीक है। तो बने रहिए Online study uk के साथ, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। और कुमाऊं के, अ, जो सारे मंदिर हैं, मुख्य मेन मंदिर हैं, उनके बारे में ब्रीफली स्टडी के लिए हमने वीडियो बनाई है, उसको भी देख सकते हो, पार्ट एक है, ठीक है, इसे आप पार्ट टू ले सकते हैं। और आइए बात करते हैं उत्तराखंड के प्रमुख मंदिरों के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले आता है प्रमुख देवी मंदिर, ठीक है, प्रमुख देवी मंदिर कौन-कौन से हैं इसके बारे में बात करते हैं। कामाख्या देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो कामाख्या देवी मंदिर है आपका पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में। कालिका मंदिर कहाँ स्थित है? कालिका मंदिर गंगोली हाट पिथौरागढ़ में पड़ता है ये भी, ठीक है, कालिका मंदिर। और कसार देवी मंदिर, ठीक है, उसी के बगल में कसार देवी मंदिर पड़ता है अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। मनसा देवी मंदिर, मनसा देवी मंदिर कहाँ पड़ता है? हरिद्वार में पड़ता है मनसा देवी मंदिर, ठीक है। नैना देवी मंदिर, नैना देवी मंदिर कहाँ पे पड़ता है? नैनीताल में पड़ता है। पूर्णागिरी मंदिर की बात करें तो पूर्णागिरी मंदिर यहाँ सबसे लंबा मेला लगता है, ठीक है। पू-, माँ पूर्णागिरी का मंदिर कहाँ स्थित है? टनकपुर चंपावत डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, चंपावत डिस्ट्रिक्ट में है, टनकपुर में, ठीक है। इसके बाद श्रीकोट, श्रीकोट मंदिर कहाँ स्थित है? ये डीडी हाट में स्थित है, पिथौरागढ़ में, ठीक है। बाराही देवी मंदिर, बाराही देवी मंदिर काफी प्रसिद्ध है, यहाँ पाषाण युद्ध होता है, ठीक है, पत्थरों का युद्ध, तो ये देवीधुरा चंपावत में स्थित है ये। बलानी देवी मंदिर कहाँ स्थित है? बलानी देवी मंदिर आपका चक्राता देहरादून में स्थित है।
चंडी देवी मंदिर की बात करें तो चंडी देवी मंदिर कहाँ स्थित है? हरिद्वार में स्थित है। और इसके बाद आता है दूनागिरी दूनागिरी। दूनागिरी की बात करें तो हम ये द्वाराहाट में अल्मोड़ा में स्थित है, ठीक है। द्वाराहाट दूनागिरी, द्वाराहाट अल्मोड़ा में स्थित है। इसके बाद धारी देवी, काफी प्रसिद्ध मंदिर है माँ धारी का, ये है श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में, ठीक है। इसके बाद गार्जिया देवी मंदिर, ये भी काफी प्रसिद्ध मंदिर है गार्जिया देवी मंदिर, ये रामनगर नैनीताल में स्थित है, ठीक है। इसके बाद ज्वालपा देवी मंदिर, ये भी प्रसिद्ध मंदिर है ज्वालपा देवी, ये पौड़ी गढ़वाल में स्थित है, ठीक है। ये थे हमारे देवी मंदिर। देवी मंदिरों के बाद हमारे आते हैं प्रमुख नाग मंदिर, ठीक है। प्रमुख नाग मंदिरों में कौन सा पहला आता है? बीनाग, ठीक है। बीनाग मंदिर कहाँ स्थित है? ये पिथौरागढ़ में स्थित है, ठीक है। बीनाग या बेरीनाग मंदिर, ठीक है। तो ये कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। शेषनाग की बात करें, शेषनाग पांडुकेश्वर में स्थित है, ठीक है। कालिंगा नाम नाग की बात करें तो कालिंगा नाग रवई में स्थित है। इसके बाद नागराज की बात करें तो नागराज सेनमुखेम सेनमुखेन में है ये, ठीक है। और जो नागदेव है, नागदेव कहाँ स्थित है? पौड़ी गढ़वाल में स्थित है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं हम प्रमुख शिव मंदिरों के बारे में। प्रमुख शिव मंदिरों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इसमें आता है सबसे पहले बैजनाथ मंदिर। बैजनाथ मंदिर कहाँ पे स्थित है? बागेश्वर में, ठीक है। बैजनाथ मंदिर कहाँ पे स्थित है? बागेश्वर में। बागनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? बागेश्वर में, ठीक है। बालेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? बालेश्वर मंदिर आपका चंपावत में स्थित है, ठीक है। बिनसर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? बिनसर महादेव मंदिर रानीखेत में। आपको बालेश्वर मंदिर की संपूर्ण वीडियो दिखाई जाएगी, किस प्रकार से उसे बनाया गया है, ठीक है। जल्दी ही इसकी एक वीडियो आएगी, ठीक है। तो जा, जागेश्वर मंदिर की बात करते हैं। जागेश्वर मंदिर हमारा अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। और केदारनाथ मंदिर रुद्रप्रयाग में है। और कोटेश्वर महादेव मंदिर, ठीक है, कोटेश्वर महादेव मंदिर रुद्रप्रयाग में है। क्रांतेश्वर महादेव मंदिर की बात करें तो क्रांतेश्वर महादेव मंदिर शिव जी का कहाँ पे है? चंपावत में है, ठीक है। मदमहेश्वर नामक मंदिर कहाँ स्थित है? मदमहेश्वर रुद्रप्रयाग में स्थित है। ओमकारेश्वर की हम बात करें तो ओमकारेश्वर कहाँ पे स्थित है? ऊखीमठ पे स्थित है, ठीक है। तुंगनाथ जो सबसे हाइट में है मंदिर, उसका ये है आपका रुद्रप्रयाग में, ठीक है। त्रिजुगी है जो त्रिजुगी नारायण, ठीक है, त्रिजुगी नारायण, त्रिजुगी नारायण की बात करें तो ये त्रिजुगी नारायण रुद्रप्रयाग में स्थित है, ठीक है। इसके बाद प्रमुख सूर्य मंदिरों की बात करें, ठीक है, तो सूर्य मंदिर कौन कौन से हैं?
ठीक है, सूर्य मंदिर काफी हैं, तो इनमें से जो कटारमल सूर्य मंदिर है कहाँ स्थित है? ये अल्मोड़ा में स्थित है। ठीक है, कहाँ पे स्थित है? अल्मोड़ा में। मड़का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? मड़का सूर्य मंदिर है पिथौरागढ़ में। ठीक है, फिर पिथौरागढ़ में कौन सा सूर्य मंदिर है? मड़का सूर्य मंदिर। ठीक है, ये थल के निकट है। और मैं इस खेती खान का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? ये लोहाघाट चंपावत में स्थित है खेती खान का सूर्य मंदिर। पलेठी का सूर्य मंदिर की हम बात करें तो ये हिंडोला खाल टिहरी गढ़वाल में हिंडोला खाल में स्थित है पलेठी का सूर्य मंदिर। ठीक है, अब नैनीताल में कहाँ है? नैनीताल में बात आती है तो नैनीताल का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? नैनीताल का स्थित है आपका घोड़ाखाल में, घोड़ाखाल सूर्य मंदिर है। ठीक है, घोड़ाखाल में एक सूर्य मंदिर है। अब दूसरी बात आती है कटारमल अल्मोड़ा में हो गया। ठीक है, पौड़ी गढ़वाल में कौन सा है? क्यार्कसैंण, क्यार्कसैंण का। ठीक है, कौन सा? पौड़ी गढ़वाल में क्यार्कसैंण का सूर्य मंदिर है यहाँ पे। ठीक है, और जो देवप्रयाग के निकट पलेठी का सूर्य मंदिर कहाँ पे है? टिहरी गढ़वाल में। ठीक है, कहाँ पे है? टिहरी गढ़वाल में, ये देवप्रयाग के निकट स्थित है। ठीक है, इसके बाद जो रुद्रप्रयाग में है, रुद्रप्रयाग की बात करें तो रुद्रप्रयाग में आपका चोपता में है। ठीक है, चोपता में एक सूर्य मंदिर है। ठीक है, चमोली की हम बात करें तो चमोली की चमोली की हम बात करेंगे, चमोली चमोली में सूर्य मंदिर कहाँ पे स्थित है? कुलसारी का सूर्य मंदिर। ठीक है, नाम सुना होगा आपने, कुलसारी का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? ये चमोली डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। ठीक है, इसके बाद आपका जो उत्तरकाशी में, उत्तरकाशी में भी दो सूर्य मंदिर हैं। एक तो भटवाड़ी का सूर्य मंदिर है, एक भटवाड़ी में है आपका। ठीक है, भटवाड़ी में सूर्य मंदिर है एक उत्तरकाशी में। ठीक है, सूर्य मंदिर है। और जो एक मंजियाली, ठीक है, कौन सा? मंजियाली में है। ठीक है, मंजियाली में आपका एक सूर्य मंदिर है। ठीक है, मंजियाली का सूर्य मंदिर, ये दोनों कहाँ स्थित हैं? उत्तरकाशी में स्थित हैं। कौन से? भटवाड़ी और मंजियाली का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित हैं? ये दोनों आपका उत्तरकाशी जिले में स्थित हैं। ठीक है, और बात करें साल में आपका ये सूर्य मंदिर है यहाँ पे उत्तराखंड में। ठीक है, कौन कौन से सूर्य मंदिर हो गए आपको आपको पूछा जाता है। चमोली में कौन सा है? तो कुलसारी का सूर्य मंदिर है। पिथौरागढ़ में मड़ का सूर्य मंदिर है। खेती खान चंपावत में, खेती खान सूर्य मंदिर चंपावत में लोहाघाट के निकट है। अल्मोड़ा का कटारमल हो गया, कोसी कटारमल। ठीक है, नैनीताल का घोड़ाखाल का सूर्य मंदिर हो गया। पौड़ी में क्यारकसैंण का सूर्य मंदिर हो गया। और रुद्रप्रयाग में चौपता का सूर्य मंदिर हो गया। और टिहरी गढ़वाल की हम बात करें तो पलेठी का सूर्य मंदिर हो गया। ठीक है, देवप्रयाग के निकट है ये। ठीक है, मंजियाली का सूर्य मंदिर और भटवाड़ी का सूर्य मंदिर आपका उत्तरकाशी से है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, मंदिरों के प्रमुख मंदिरों की शैलियों के बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। मंदिरों की जो प्रमुख शैलियां कौन कौन सी शैली में ये मंदिर बनाए गए हैं और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जा, जा चुका है कि कौन सी शैली में मंदिर बनाया गया है, ठीक है। तो इसे याद जरूर रखें। सबसे पहले मंदिर और स्थान उनकी शैलियों के हम बात करेंगे तो बद्रीनाथ, ठीक है, बद्रीनाथ मंदिर की जो शैली है वो है मुगल शैली में बना हुआ मंदिर है, ये चमोली में स्थित है, ठीक है, चमोली में। इसके बाद केदारनाथ, केदारनाथ की बात करेंगे, केदारनाथ रुद्रप्रयाग में स्थित है, ये कत्यूरी और पांडव शैली का बनाया हुआ मंदिर है, ठीक है। यमुनोत्री, यमुनोत्री माता का मंदिर है ये उत्तरकाशी में, उत्तरकाशी कत्यूरी शैली में बना है यमुनोत्री, ठीक है। गंगोत्री मंदिर की बात करें तो गंगोत्री उत्तरकाशी में स्थित है, ये कत्यूरी शैली में बनाया गया मंदिर है। इसके बाद तुंगनाथ, तुंगनाथ मंदिर रुद्रप्रयाग में स्थित है, ये कत्यूरी शैली में बनाया गया मंदिर है, ठीक है। अनुसुईया देवी मंदिर की बात करेंगे, अनुसुईया देवी मंदिर कहाँ पे स्थित है? चमोली में स्थित है, ये भी कत्यूरी शैली में बनाया गया मंदिर है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे मंदिर स्थान और शैली, ठीक है। लाखामंडल शिव मंदिर, लाखामंडल का जो शिव मंदिर बना है देहरादून में बना है, ये उत्तराखंड शैली का बना हुआ मंदिर है ये, ठीक है, उत्तराखंड शैली का बना हुआ मंदिर है ये। कटारमल सूर्य मंदिर की बात करें तो कटारमल सूर्य मंदिर अल्मोड़ा में है इस ये, ठीक है, और ये उत्तराखंड शैली का बना हुआ मंदिर है। केशवराय मठ, ठीक है, तो ये पूछा भी जाता है केशवराय मठ कहाँ स्थित है, तो श्रीनगर में स्थित है, ये उत्तराखंड शैली का बना हुआ मंदिर है, ठीक है। इसके बाद बैजनाथ मंदिर, बैजनाथ बागेश्वर, बागेश्वर वाला ये बैजनाथ कौन सी शैली में बना है? ये नागर शैली में बना हुआ मंदिर है, ठीक है। बागनाथ की बात करें तो बागनाथ जो बागेश्वर है ये नागर शैली में, ये भी नागर शैली में बना हुआ है। जो बागेश्वर के बागनाथ बैजनाथ दोनों बागेश्वर में स्थित हैं, तो नागर शैली में ये दोनों बने हुए हैं, ठीक है। गोपीनाथ की बात करें, गोपीनाथ गोपेश्वर, ये भी नागर शैली और हिमाद्री शैली में बने हुए मंदिर हैं ये, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें रेणुका, रेणुका मंदिर की बात करें, ये कहाँ पे है? उत्तरकाशी में है रेणुका देवी मंदिर, और ये नागर शैली में बना हुआ मंदिर है, ठीक है। हनोल, हनोल मंदिर महासु मंदिर, ठीक है, बहुत ही फेमस मंदिर है हनोसु, हनोल महासु मंदिर, जो चक्राता देहरादून में पड़ता है और ह्यूण शैली में बना हुआ मंदिर है, ठीक है।
रघुनाथ मंदिर, रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग में स्थित है, ये द्रविड़ शैली में बना हुआ मंदिर है, ठीक है, द्रविड़ शैली में बना हुआ मंदिर है ये। मकरवाहिनी गंगा मंदिर, मकरवाहिनी गंगा मंदिर कहाँ स्थित है? हरिद्वार में स्थित है और गंगा माता का मंदिर है ये, द्रविड़ शैली में बना हुआ मंदिर है ये, ठीक है। जागेश्वर मंदिर समूह की बात करें तो जागेश्वर मंदिर समूह है अल्मोड़ा में, ये केदारनाथ शैली में बना हुआ मंदिर है। पलेठी का सूर्य मंदिर हिंडोला खाल टिहरी में है, ये फसाण फासाण फसड़ा शैली में बना हुआ ये मंदिर है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो शिव मंदिर, शिव मंदिर कहाँ, शिव मंदिर पैठानी पौड़ी गढ़वाल वाला, इसको फसाड़ शैली में, ठीक है, फासला शैली में बना है ये भी। और मदमहेश्वर, मदमहेश्वर मंदिर की बात करें तो मदमहेश्वर आपका रुद्रप्रयाग में जो पंडित शैली में बना हुआ मंदिर है, ठीक है। इसके बाद चंडिका की बात करें, चंडिका जो है माता चंडिका का मंदिर ये गंगोलीहाट पिथौरागढ़ में है, बल्लभी नगर शैली में बना हुआ है, ठीक है, बल्लभी नागर शैली में ये बना गया है। गुजरदेव की बात करें, गुजरदेव मंदिर की, तो ये द्वाराहाट में है, ये पंचायत शैली में बना है, ठीक है, पंचायत शैली में बना हुआ है। बालेश्वर मंदिर की बात करें तो बालेश्वर मंदिर चंपावत में स्थित है और खजुराहो और शिखर शैली का ये मंदिर बना है, ठीक है, खजुराहो और शिखर शैली का। इसके बाद रुद्रमहल आता है, रुद्रमहल ये गोपेश्वर रुद्र महालय, ठीक है, रुद्र महालय जो है आपका गोपेश्वर चमोली में है और ये मध्य हिमाद्री शैली का बना हुआ मंदिर है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका नरसिंह मंदिर। नरसिंह मंदिर की बात करें तो ये जोशीमठ में है, जोशीमठ में ये हिमाद्री शैली में बनाया गया मंदिर है। नंदा देवी की बात करें तो नंदा देवी अल्मोड़ा में है, ये कुमाऊनी और शिल्प विद्या शैली में बना हुआ मंदिर है, ठीक है। पुनाई का शिव मंदिर जो पुनाड़ पुनाड़ है, पुनाड़ का शिव मंदिर टिहरी में है और ये नागर शैली में बना हुआ मंदिर है, ठीक है। हटकुड़ी, हटकुड़ी सिद्धपीठ, हटकुड़ी सिद्धपीठ की बात करें तो ये टिहरी गढ़वाल में है। हटकुड़ी सिद्धपीठ ये मध्य हिमाद्री शैली में बनाया गया मंदिर है, ठीक है। कोटली का विष्णु मंदिर, कोटली पिथौरागढ़ में पड़ता है, कोटली का विष्णु मंदिर दक्षिण भारतीय शैली में बनाया गया मंदिर है ये, ठीक है। और समेश्वर का शिव मंदिर, समेश्वर का शिव मंदिर उत्तरकाशी में स्थित है, ये यामुक शैली में बनाया गया मंदिर है, ठीक है। किस शैली में? यामुक शैली में बनाया गया मंदिर है। इसके बाद हम बात करें कमलेश्वर मंदिर उत्तरकाशी में स्थित है, ये कमलेश्वर मंदिर यामुक शैली में, ये भी यामुक शैली में बना है, ठीक है। जयपुर मंदिर और एकादश रुद्र महादेव मंदिर हो गया आपका, ये भी उत्तरकाशी में है जयपुर मंदिर और राजस्थानी शैली में बनाया गया है, ठीक है। सांडेश्वर यानी कि कुष्मांडा देवी मंदिर रुद्रप्रयाग में स्थित है, ये शिखर शैली में बनाया गया मंदिर है आपका। राकेश्वरी, राकेश्वरी की बात करें तो राकेश्वरी रुद्रप्रयाग में स्थित है राकेश्वरी मंदिर, ये छत्र रेखा प्रसाद शैली में बनाया गया मंदिर है, ठीक है।
चैती मंदिर, चैती बाला सुंदरी मंदिर, ठीक है, ये काशीपुर में स्थित है, ये मुगल शैली में बनाया गया मंदिर है, ठीक है, काशीपुर उधम सिंह नगर में है ये, ठीक है। रुद्र महारुद्रेश्वर मंदिर समूह ये अल्मोड़ा में है और फांसला शैली में ये मंदिर बनाया गया है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो ये मनियान मंदिर की समूह की बात करेंगे। मनियान मंदिर अल्मोड़ा में है, ये नागर शैली में बनाए गए मंदिर हैं। और नैनीताल का राजमहल, ठीक है, नैनीताल का जो राजमहल है वो नैनीताल में है और यूरोपियन शैली यानी कि बर्मिंघम शैली में बना हुआ है ये राजमहल, ठीक है। इसके बाद मंदिरों के निर्माणकर्ता की बात करेंगे हम, ठीक है। निर्माणकर्ता कौन कौन से मंदिरों के, कौन कौन से मुख्य मंदिरों के निर्माणकर्ताओं की बात करेंगे तो बद्रीनाथ मंदिर, ठीक है, बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण किसने करा था? अजयपाल और कत्यूरी राजाओं ने करा था। किसने करा था? अजयपाल और कत्यूरी राजाओं ने। केदारनाथ मंदिर की बात करें तो केदारनाथ मंदिर का जो शंकराचार्य के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था केदारनाथ मंदिर का, ठीक है। यमुनोत्री मंदिर की बात करें तो पवार शासक प्रताप शाह ने यमुनोत्री मंदिर को बनाया था। और गंगोत्री मंदिर की बात करें तो गंगोत्री मंदिर ये अमर सिंह थापा ने बनाया था, गोरखा शासक अमर सिंह थापा, ठीक है, उसने गंगोत्री मंदिर को बनाया था, ठीक है। इसके बाद बद्रीनाथ मंदिर, बद्रीनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किसने कराया था? शंकराचार्य जी ने ही करवाया था, ठीक है, शंकराचार्य जी ने इसका जीर्णोद्धार करवाया था। केदारनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार की बात करेंगे तो कत्यूरी शासकों के द्वारा इसका जीर्णोद्धार करवाया गया था, ठीक है। इसके बाद हम बात करें नेक्स्ट यमुनोत्री मंदिर का जीर्णोद्धार। यमुनोत्री मंदिर का जो जीर्णोद्धार करवाया गया था वो जयपुर की महारानी गुलेरिया ने करवाया था, ठीक है, जयपुर की महारानी गुलेरिया ने करवाया था। ओमकारेश्वर शिव मंदिर स्थापना, इसकी जो जो ओमकारेश्वर शिव मंदिर है उसकी स्थापना किसने करवाई थी? शंकराचार्य ने उखीमठ में करवाई थी इसकी, ठीक है। शंकर मठ, शंकर मठ श्रीनगर में किसने स्थापित किया था? शंकराचार्य ने ही कराया था इसका भी, ठीक है। नैना देवी मंदिर नैनीताल, नैना देवी मंदिर नैनीताल का स्थापना किसने करी थी? मोतीराम शाह जी ने करी थी, ठीक है। इसके बाद कैंची धाम, कैंची धाम मंदिर भवाली नैनीताल में बाबा नीम करौली महाराज ने करवाई थी इसकी स्थापना, ठीक है। ये हनुमान मंदिर है, ठीक है। एक हथिया देवाल थल पिथौरागढ़ में बाज बहादुर चंद ने इसकी स्थापना, इसका निर्माण करा था, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये टॉपिक अच्छा लगा होगा और ब्रीफली आपने जाना होगा इन पांच चीजों के बारे में: प्रमुख देवी मंदिर, प्रमुख नाग मंदिर, प्रमुख शिव मंदिर, प्रमुख सूर्य मंदिर और प्रमुख आपके निर्माण मंदिरों के निर्माण शैलियाँ और प्रमुख मंदिरों के निर्माणकर्ता जो काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं एग्जाम में, काफ़ी पूछे जाते हैं। अगर आपको कोई टॉपिक दिक्कत करता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और इससे संबंधित कोई आपको डाउट हो तो ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम ज़रूर आपका इसका निवारण करेंगे आपके डाउट का। ठीक है, तो बने रहिए Online study uk के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय उत्तराखंड।